Hey guys, welcome back to my channel the wheel of fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और रीडिंग लेकर। और इस रीडिंग का टॉपिक है कि Next 48 Hours में आप और आपके पार्टनर के बीच में क्या होने वाला है। ये गाइज पिक अ कार्ड रीडिंग नहीं है, यहाँ पर आपको अपना राशि देखना है। आप अपनी रीडिंग देख सकते हैं सीधा टाइम स्टैम्प पर जाकर, जो भी आपकी राशि है, जो आपका ग्रुप है, आप वहाँ जाएं, उसी ग्रुप के सामने जो टाइम स्टैम्प दिया गया है वहाँ से आप अपना वीडियो देख लें। सो, ज़्यादातर मैं ये रीडिंग्स कलेक्टिव ही करती हूँ, कोई इस तरीके से नहीं करती जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आज। अगर आपको ये तरीका पसंद आता है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट में, तो मैं आगे भी इस तरीके की वीडियोस डालूंगी। अदरवाइज़ अगर आपको कलेक्टिव पसंद है तो मैं वो करूँगी। ओके, तो चलिए देखते हैं क्या आता है आपके लिए। All the best. Hey guys, तो मैं रीड करने वाली हूँ कार्ड्स उन लोगों के लिए जिनकी राशि है Libra. ओके, मैं ले लेती हूँ द लवर्स, Gemini, Aquarius यानी कि तुला, मिथुन, कुंभ। देखते हैं Next 48 Hours में क्या होने वाला है। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि ट्विन फ्लेम या सोलमेट कनेक्शन में हो सकते हैं। रिश्ता अभी का नहीं है, कई जन्मों का है। आप भी जानते हो, आपके पार्टनर भी इस बात को जानते हैं। अगर पहले नहीं जानते थे तो अभी रियलाइज़ उनको हुआ है, एंजल्स ने किसी ना किसी तरीके से उनको ये बताया हुआ है। ओके, सो लेट्स सी आगे क्या आता है। सिक्स नंबर आपको बहुत ज़्यादा दिखता होगा, ट्रिपल सिक्स या six zero six, six one six. Next forty eight hours में मुझे लग रहा है कि जिनको अभी तक रियलाइज़ नहीं हुआ था, हालांकि यहाँ पर सिक्सटी परसेंट लोगों के लिए तो मैं यही कहूँगी कि आपके पार्टनर को पता है कि आप दोनों का कनेक्शन क्या है, लेकिन जिनको नहीं पता है उनको पता लगने वाला है, और जिनको पता है वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होने वाले हैं, आपको मिस करने वाले हैं। और अगर आप दोनों के बीच में डिफरेंसेस हैं, जैसे कास्ट का, रिलीजन का या फैमिली इश्यूज़ हैं, क्योंकि ये जो कार्ड है इस बात को बताता है, ठीक है, कि किसी ना किसी तरीके की डिफ़िकल्टीज ज़रूर हैं आप दोनों के बीच में। क्योंकि देखिए यहाँ पर ये माउंटेन बना हुआ है और यहाँ पर ये जो एंजल है वो आप दोनों को, आप दोनों के साथ में ऐसा शो कर रहे हैं कि उनका आशीर्वाद आप लोगों के साथ में है, ठीक है। इतनी प्रॉब्लम्स होने के बाद भी वो आप लोगों को अलग नहीं होने दे रहे हैं। तो हो सकता है ऐसी प्रॉब्लम्स हों आप दोनों के बीच में, तो आपके जो पार्टनर हैं आप जाकर कहीं ना कहीं स्टैंड लेने का सोच रहे हैं आपके लिए, ठीक है। तो अब मैं देखूंगी और जो भी कार्ड्स आते हैं इसके अलावा क्या आता है। लेट्स सी गाइस, यहाँ पर लाइट नहीं है तो मुझे अभी वीडियो बीच में रोकना पड़ा था, देन अगेन मैं शुरू कर रही हूँ। बारिश हो रही है, हो सकता है आपको आवाज़ भी आ रही हो।
Okay, nine of wands, the Empress, four of cups, six of pentacles. Okay, so काफ़ी सारे लोगों के लिए मुझे ये लग रहा है कि हो सकता है आपके जो पार्टनर हैं वो मैरिड हों। ओके, अगर वो मैरिड हैं तो सिर्फ इसी वजह से क्योंकि उनके ऊपर जिम्मेदारियां थीं और कहीं ना कहीं वो काफ़ी, मैं देख रही हूँ दिल के बहुत अच्छे हैं, तो जिनके साथ में उनका रिश्ता होगा उनको ये तकलीफ़ नहीं देना चाहते हैं। और अगर इनके बच्चे भी हैं तो उनके बारे में सोचकर ये आपको ना बोल रहे थे अभी तक, क्योंकि यहाँ पर फोर ऑफ कप्स भी है। जानते हैं कि आपके साथ में खुशियाँ जुड़ी हुई हैं, लेकिन वही बात है कि जिम्मेदारियों को कैसे छोड़ा जाए, और इस वजह से ये कहीं ना कहीं आपको इग्नोर कर रहे होंगे, आपको ऐसे फील करवा रहे होंगे जैसे आप इनके लिए ज़रा भी इम्पोर्टेंस नहीं रखते हो। ओके, और अगर ये मैरिड नहीं है तो इनके मॉम को लेकर ये काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हैं और इनके मॉम के ना कहने पर शायद ये आपसे डरे हुए रहते हों, आपके किसी भी मैसेज का जवाब ना देते हों। अगर आप लगातार इनको मैसेजेस करते हैं तो ये डर जाते हों और चुप हो जाते हों, बिल्कुल रिस्पॉन्स ही करना बंद, ठीक है ना, इस तरीके की ये हरकतें कर सकते हैं। सो, यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं, जैसे कि मैंने कहा कि काफ़ी सारे लोगों को तो रियलाइज़ हो चुका है और बाकी के जो लोग हैं उनको रियलाइज़ होने वाला है। और जब ये इनको पता चलेगा कि आप इनके सोलमेट हो या फिर ट्विन फ्लेम हो, एक्चुअली इन लोगों को ज़्यादातर ट्विन फ्लेम के बारे में नहीं पता होता है, ये जो tarot रीडिंग्स वगैरह देखते हैं उनको ही पता रहता है, वैसे सोलमेट कनेक्शंस ही जानते हैं सभी लोग। तो जब इनको रियलाइज़ होगा कि आप इनके सोलमेट हो, तब जाकर ये कुछ सोचेंगे करने का Next 48 Hours में, जो कि मुझे दिखाई दे रहा है। एंड uh, मैं देख पा रही हूँ कि इनको पुरानी बातें याद आने वाली हैं, जब आपने इनके सामने प्रपोजल रखा होगा, जब आपने इनको सोलमेट कनेक्शन के बारे में बताया होगा, आपने कहा होगा कि हम दोनों काफ़ी पहले से जानते हैं, हमारा कनेक्शन ऐसा नहीं है दूसरों के जैसा, ओके, हमारा सोल टू सोल कनेक्शन है, और इन्होंने आपकी बातें नहीं सुनी होंगी, वो इक्वल गिव एंड टेक नहीं रहा होगा, तो अब ये उसके बारे में सोचने वाले हैं। और मैं फिर से कहूँगी कि आपको काफ़ी ज़्यादा मिस करेंगे ये इस दौरान। ओके, और देख लेते हैं कि क्या बात भी करेंगे, क्या करेंगे Next 48 Hours में। ओके, सो मैं कह ही रही थी कि क्या बात करेंगे, क्या करेंगे, और यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स आ गया है और ये कार्ड बताता है कि बेशक ये आपसे बात करेंगे और चाहेंगे कि ये बातें थोड़ी आगे बढ़ें, बट अभी तक ये जो मैं कार्ड्स देख रही हूँ इनमें मुझे ये नहीं लगा कि एकदम से आपको कमिटमेंट का ही बोल देंगे, लेकिन ये चाहेंगे कि आप दोनों के बीच में अगर कोई भी फाइट हुई है, आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, अगर कुछ ऐसी कहा सुनी हो गई है जिससे आप भी हर्ट हुए, ये भी हर्ट हुए, तो उन सारी चीज़ों को ये मिटाना चाहेंगे। ये सोचेंगे कि ठीक है अभी इसको हील करने की कोशिश करते हैं, बाद में देखेंगे कि क्या करना है। देखिए यहाँ पर है द चैरियट, अभी बॉटम ऑफ द डेक, और ये कार्ड बताता है कि ये जो बंदा है बैलेंस बनाना चाहेगा इस कनेक्शन में, कोशिश करेगा कि आप भी खुश रहें और ये भी खुश रहें और जो थर्ड पार्टी है वो भी खुश रहे, जब तक कि कोई सॉल्यूशन निकल नहीं आता। ठीक है, ये सोच इनकी रहने वाली है। हो सकता है अभी तक ये आपको बिल्कुल इग्नोर ही कर रहे थे, लेकिन नहीं, आप ये सोच रहे हैं आपके बारे में और ये चाहते हैं कि बैलेंस बना रहे, क्योंकि देखो इनको क्या फील होता है कि आप इनकी ज़रूरत हो, आप इनकी स्ट्रेंथ हो, इनको ऐसा लगता है। जैसे एक पेड़ है तो पेड़ को अगर हम काट देते हैं जड़ से तो उसका कोई अस्तित्व नहीं रहता, तो आप एक जड़ के समान हो इनके लिए। अगर आप नहीं हो तो फिर इनके अंदर कोई स्ट्रेंथ नहीं रहती। ओके, और जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ आप Air Sign हैं, आपको भी बैलेंस पसंद है लाइफ में और आपके पार्टनर की भी सोच वही है, तो हो सकता है ये भी Air Sign हो। ठीक है, बैलेंस आप दोनों को ही बनाना है ज़िंदगी में, अपनी पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ में भी बैलेंस बनाकर रखना है, इनको भी रखना है, तो सोच तो काफ़ी मिलती ही है और इसीलिए कहीं ना कहीं आपको छोड़ना नहीं चाहते। ये इनको लगता है कि आप सच में एक दूसरे के लिए ही बने हो और ये कनेक्शन जाने कैसे इनको मिल गया, ईश्वर की कृपा है, तो ये उसको छोड़ना नहीं चाहते। ओके, ये इनकी <laughs> सोच है। द स्टार, ये तो सीधा ही एक वेरियस का कार्ड आ गया है और ये कार्ड ये भी बताता है कि आप दोनों में से कोई ना कोई तो स्टार सीड हो सकता है या फिर हीलर हो सकता है। जैसे कि मैंने कहा कि ये काफ़ी ज़्यादा काइंड है, अपनी जिम्मेदारियों को समझते हैं। ये कार्ड देखकर मुझे ये भी लग रहा है कि हो सकता है ये लोगों को हील करने का काम करते हो। लोगों की सेवा करना, उनकी हेल्प करना, ये सब कुछ बहुत इनको अच्छा लगता हो। इनका सोल ऐसा है एंड इनके गोल्स भी काफ़ी सारे ऐसे ही हैं जो लोगों की हीलिंग से ही जुड़े हुए हैं। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से ये अभी तक रिलेशनशिप का नहीं सोच रहे थे, क्योंकि देखो यहाँ पर थर्ड पार्टी है और मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है कि थर्ड पार्टी का मतलब हमेशा ये नहीं होता कि कोई पार्टनर हो या फैमिली हो, थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकती है, इनका करियर भी हो सकता है, इनकी अपनी सोच भी हो सकती है। तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं, एक एक करके जो भी मुझे दिख रहा है मैं आपको बताते जा रही हूँ, जो आपसे रेजोनेट हो वो आप रख लीजिए, क्योंकि जनरल रीडिंग है गाइस। पर्सनल रीडिंग होती है तो जो रीज़न होता है वही सामने आ जाता है, आपका डेट ऑफ बर्थ, नेम सब कुछ होता है मेरे पास, फोटो होती है। लेकिन यहाँ पर तो यही है कि जनरल रीडिंग है ना, सारे जितने लोग देख रहे हैं सभी की एनर्जी आएगी।
सेवन ऑफ वॉन्ड्स, तो ये कार्ड बताता है कि कहीं ना कहीं ये मेहनत करने के लिए इस कनेक्शन पर तैयार हैं, जो कि शायद अभी तक ये नहीं कर रहे थे, आपको इग्नोर ही कर रहे थे, या फिर देखो इनका ये था, मैं बताती हूँ, ये आपके मैसेजेस का रिप्लाई नहीं करते होंगे, आपके कॉल अटेंड नहीं करते होंगे, क्योंकि इनको ये था कि आप कहीं जाएंगे नहीं। हो ना हो हमारे जो व्यूअर्स हैं ज़रूर उन्होंने कोई ऐसा कदम उठाया है जिससे इनको लगा है कि अब ये बात गई हाथ से। ओके, या तो आप सच में मूव ऑन हुए हैं, या फिर आपने इस तरीके से दिखाया है, या इन तक कोई मैसेज पहुंचाया है कि अब आप इनका वेट नहीं करने वाले, तो वहीं से बदलाव शुरू हुआ है, ठीक है ना। मुझे जहाँ तक लग रहा है ये जो बदलाव हुआ है, ये बदलाव होना शुरू हुआ है फेब्रुआरी से, फेब्रुआरी 18, ओके, ये डेट रही होगी, उस वक्त से ही बदलाव होना शुरू हुआ है। और अभी तक कहीं ना कहीं ये बंदा बहुत ज़्यादा सोच रहा था, समझ रहा था कि क्या करना है क्या नहीं। इस बंदे ने आपको मैनिफेस्ट भी किया, बट इसको कुछ भी दिखाई नहीं दिया होता हुआ। तब ये सोच रहा है कि ठीक है अब अपनी तरफ से स्टेप्स लेते हैं, ठीक है ना। हैंगमैन, ये बंदा अटका हुआ है अपने आ, मैं कहूँगी कि थर्ड पार्टी में भी और आप पर भी, ठीक है। ये आपको भी छोड़ नहीं पा रहा, और जो वजह है, जैसे इनका काम हो सकता है, या फिर इनकी मॉम, या फिर अगर ये मैरिड हैं तो इनकी वाइफ या हस्बैंड, उन पर भी अटके हुए हैं, यहाँ भी अटके हुए हैं, तो ये काफ़ी परेशान हैं जो कि मुझे दिखाई दे रहा है। बट फिर भी ये बैलेंस बनाकर रखे हुए हैं, इनकी हेल्थ पर कोई असर नहीं पड़ रहा, जबकि मुसीबतें काफ़ी सारी हैं। लेकिन next forty hours, next forty eight hours में मुझे यही लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये आपसे जुड़ने की कोशिश करेंगे, या तो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली, ठीक है। जैसे आपके किसी फ्रेंड से बात करी, या किसी का अकाउंट अगर आप फॉलो कर रहे हो तो उनका अकाउंट इन्होंने भी फॉलो कर लिया, ठीक है, ट्विटर पर या इंस्टाग्राम या कोई ग्रुप है तो वहाँ पर इन्होंने ज्वाइन कर लिया। कहीं ना कहीं से ये आपके सामने आने की कोशिश करेंगे, ये करेंगे ये, ठीक है। किंग ऑफ कप्स, बहुत प्यार करते हैं आपको गाइस, बहुत ही ज़्यादा। अगर आपको लगता हो कि आपसे प्यार नहीं करते हैं इसीलिए कोई स्टैंड नहीं लेते हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। एक्चुअली ये बंदा बहुत ज़्यादा केयरिंग है और किसी को हर्ट नहीं करना चाहता, ओके। इस वजह से ये कोई स्टैंड अभी तक नहीं ले रहा था, बट प्यार बहुत करते हैं, यकीन मानिए। यहाँ पर किंग ऑफ कप्स का कार्ड है, किंग ऑफ वॉन्ड्स भी है। आ, ये कार्ड दिखाता है कि कहीं ना कहीं इमोशनल बहुत ज़्यादा हैं, बट आपको ऐसे दिखाते हैं जैसे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा आपके होने ना होने से। और ये इनका एक तरीके से आ, मैं कहूँगी कि एक मास्क लगा कर रखा है इन्होंने अपने चेहरे पर, ताकि इनकी असलियत लोगों को दिखाई ना दे, क्योंकि इनको ऐसे लगता है कि अगर इनकी असलियत लोगों को दिखाई दी तो लोग इनका फ़ायदा उठाएंगे। आपके केस में भी वही हुआ, जब आपने अपनी फीलिंग्स इनके सामने रखी फीलिंग्स रखी हो या इस तरीके से शो किया हो, जैसे केयर करना बहुत ज़्यादा, ये सारी चीज़ें आपने करी हो, तो ये डर गए। इनको ये लगा कि चीज़ें रिपीट ना हो। हो सकता है इनके पास्ट में ऐसा हुआ हो, आ, लोग जब इनको बहुत ज़्यादा प्यार करते हों तो ये दिल खोल कर उनसे बातें करते हों और फिर लोग इनका फ़ायदा उठा लेते हों, तो कहीं ना कहीं परिस्थितियों ने इनको ऐसा बना दिया, वरना ये ऐसा ऐसे हैं नहीं, ठीक है। सी, मैंने कार्ड देखा भी नहीं था, मैं बस बोल रही थी और यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स आ गया। तो फाइव ऑफ कप्स जो है वो यही बताता है कि कहीं ना कहीं इनका जो पास्ट है वो अच्छा नहीं रहा, लोगों ने इनको चीट किया, आ, इनको हर्ट किया, इनका फ़ायदा उठाया, इनको इनके बारे में कभी नहीं सोचा, और वही इन्हीं सारी चीज़ों की वजह से आज इनके साथ में ऐसा हो गया है कि अगर कोई इनको प्यार करता भी है तो उनको डर लगता है, खुद को गार्ड करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आपके साथ में कुछ उल्टा ही हो गया। इन्होंने सोचा कि ठीक है, धीरे से ओपन अप होंगे हम, और जिम्मेदारियां भी हैं, यहाँ पर थर्ड पार्टी है, उसको भी देखना है, फिर ठीक है धीरे से देख लेंगे, लेकिन ये धीरे से चला नहीं। और आपके लिए भी मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि मुझे लगता है आपने कम से कम कम से कम सात से आठ साल तो वेट किया है इनका, कम से कम। तो कितना आप वेट करते, फिर आपने कोई स्टैंड लिया होगा, मजबूरन लेना ही पड़ेगा। देन अभी इनको फील हो रहा है कि इनसे क्या गलती हो गई, ठीक है ना। यस, इन्होंने आपको अटका कर रखा है, बट मैं आपको बता दूं, सी ये दोनों कार्ड्स कैसे हैं, देखो इनको समझ नहीं आता है ये क्या करें, ये है इनके साथ में दिक्कत। सेवन ऑफ सोर्ड्स के साथ में टेम्परेंस है। अभी इनको ये लग रहा है कि अगर ये वापस आते हैं तो पता नहीं आप इनको एक्सेप्ट करोगे या फिर नहीं करोगे, ये चीज़ इनके मन में चल रही है। ओके, एंड ये आपको स्पाई करने वाले हैं, ये भी मैं बता दूं। Next 48 Hours में कैसे भी करके ये जासूसी करेंगे आपकी और आप तक पहुंचने की कोशिश करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर आपकी लाइफ में चल क्या रहा है, ऐसा तो नहीं कि इनकी जगह किसी और ने ले ली है। और इनको ये करने दें, ज़रूरी है। इनको पता होना चाहिए कि आपकी वैल्यू <clears throat> क्या है। कॉन्ट्रैक्ट, ये जो कार्ड है बताता है कमिटमेंट के बारे में, शादी के बारे में, या फिर किसी भी तरीके का कॉन्ट्रैक्ट, बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है। तो अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो हो सकता है वहाँ पर ये पहुँच जाएं, या हो सकता है आपका कोई चैनल हो तो वहाँ पर ये पहुँच जाएं, या आपका कोई ग्रुप है, बिजनेस है, कुछ भी आप करते हो तो वहाँ पहुँच सकते हैं, या फिर आपके सामने किसी तरीके का प्रपोजल रख सकते हैं जो काम से जुड़ा हुआ हो। जैसे कि मैंने कहा ही कि ये आपसे अलग नहीं होना चाहते, जो तो ये कुछ भी कोशिश करेंगे कि आपसे जुड़ कर ये रहें, ठीक है। और यहाँ पर भी देखिए सिक्स नंबर है, यहाँ पर भी सिक्स था लवर्स में, तो सिक्स आपके लिए सिग्निफिकेंट है, याद रखें। सिक्स डेट हो सकता है जबकि ये आपसे बात करेंगे, या फिर ये नंबर आपको दिखने लग जाएगा।
The garden and the gate, ये कार्ड बताता है गाइस कि हो सकता है आप सोशल मीडिया पर ना हो या फिर इन, इनको आपने रिमूव कर दिया हो हर जगह से, तो ये बात तो आपसे करना चाहते हैं लेकिन इनको लग रहा है ये बात आपसे करें तो कैसे करें। <laughs> आप इनको चांस नहीं दे रहे, इनको सी वॉकिंग अवे कुछ है यहाँ पर। इनको लग रहा है कि किस तरीके से आपसे शुरुआत करी जाए। हो सकता है आपने सिर्फ एक बारी ही इनको बोला हो और उसके बाद आप बिल्कुल सोशल मीडिया से चले गए, या फिर आप बार-बार बोलते रहे, उसके बाद आपने सोचा कि ठीक है बंद कर देते हैं, कोई फ़ायदा नहीं है। तो इनको समझ नहीं आ रहा कि किस तरीके से शुरुआत करी जाए, कहाँ से आपसे मिला जाए। जैसे भूल भुलैया नहीं होता वैसा हो गया है कि आप हो कहाँ, <laughs> तुम कहाँ, वही वाला हाल हो गया है। तो इन एंड यांग का कार्ड है यहाँ पर और यहाँ पर है लवर्स, तो फॉर श्योर ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन है। एंड अगर नहीं है तो ये कार्ड बताता है कि कोई तो सोल में, कोई तो स्पिरिचुअल कनेक्शन है, पास्ट लाइफ कनेक्शन है। डिफरेंसेस काफ़ी हैं बट इसी वजह से आप दोनों एक दूसरे से अट्रैक्ट होते हो। प्यार बहुत है और ये प्यार कहीं नहीं जाने वाला, आप दोनों अलग भी नहीं होने वाले। सो यहाँ पर अगर मैं Next 48 Hours की बात करूँ तो आपके लिए मैं यही कहूँगी कि ये कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे कहीं से भी कैसे भी। एंड लेट्स सी आपके लिए क्या गाइडेंस है कि आपको क्या करना चाहिए इस दौरान। ओके, सो यहाँ पर मैं लेने वाली हूँ मेजर अरकाना और सिर्फ एक ही कार्ड मैं निकालूंगी गाइडेंस के लिए। देखते हैं क्या बताती हैं मदर यूनिवर्स। पता नहीं मुझे क्यों लग रहा था यही कार्ड आएगा। <laughs> ओके, तो हाई प्रिस्टेस का जो कार्ड है ये बताता है कि आपको बिल्कुल भी कोई एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, शांत हो जाएं, इनको ही करने दें जो इनको करना है, क्योंकि आप कर चुके हो जो आपको करना था। ओके, हाई प्रिस्टेस का कार्ड ये भी बताता है कि आपको इनर वर्क करना है, अपने अंदर की जो डार्कनेस है उसको निकालना है, पॉजिटिव कैसे रहते हैं ये सीखना है, एंड दैट्स इट। आराम करो, खाओ पियो, मस्त रहो, गाने सुनो, नाचो गाओ, ओके, और कुछ नहीं करना। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें इस चैनल को एंड शेयर करना ना भूलें इस चैनल को। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hey guys, तो अब मैं रीड करने वाली हूँ कार्ड्स उन लोगों के लिए जिनका है Water Sign and let's see क्या होने वाला है Next 48 Hours में आप और आपके पार्टनर के बीच में, या आप और उनके बीच में जिनके बारे में आप सोच रहे हैं। टावर मोमेंट आने वाला है, transformation, oh the hangman, very nice. किसी कनेक्शन में अटके हुए हैं आप 2 से 3 सालों से, उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है 12 साल हो गए हैं।
ओके, सो जो भी है ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है। लेट्स सी क्या आएगा ट्रांसफॉर्मेशन। ओके, बातचीत होगी, बहस हो सकती है। Nine of wands, two of pentacles. Okay, confusion था, क्या होगा क्या नहीं होगा, इस कनेक्शन का फ्यूचर कैसा होने वाला है। हम्म, यहाँ पर बात होने वाली है भाई, बातचीत होगी आप दोनों के बीच में और आपके परिवारों के बीच में, ये लग रहा है मुझे। ये कार्ड मैं लूंगी क्योंकि ये आ रहा था बाहर। और देखते हैं, मुझे लग रहा है यहाँ पर काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो मैरिड हैं और ये रीडिंग देख रहे हैं। सो, कहीं ना कहीं बैलेंस बनाना चाहते थे आप इस कनेक्शन में, लेकिन बातचीत नहीं हो रही थी, बात होने वाली है। और अगर आप अनमैरिड हैं और ये रीडिंग देख रहे हैं तो शादी को लेकर बात होगी, ठीक है। अभी तक अगर ये कनेक्शन आगे नहीं बढ़ रहा था तो अब ये अचानक से बढ़ेगा। कमिटमेंट के लिए, शादी के लिए बोलेंगे आपके पार्टनर। सी एम्प्रेस की एनर्जी है, सी एस ऑफ कप्स। <laughs> ढेर सारा प्यार आप दोनों के बीच में आने वाला है, इमोशंस आने वाले हैं, मैरिज की बात होगी यहाँ पर। एंड मैरिड हैं आप दोनों तो रिकंसिलिएशन होगा। And very very nice cards, eight of pentacles, ढेर सारी मेहनत, स्ट्रेंथ। ओके, तो आई थिंक, uh, यहाँ पर जो फीमेल हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है और, uh, कहीं ना कहीं ये मेहनत की वजह से ही ये कनेक्शन अब उनके हाथों में है, ठीक है। अगर आप फीमेल हैं, ये रीडिंग देख रही हैं तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी जो मेहनत है रंग लाई है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को ये रियलाइज़ हुआ है कि आपके अलावा उनको कोई हैंडल नहीं कर सकता, ठीक है। अनकन्फेस्ड Love है अगर, तो मैं बता दूं कि तब भी उनको ये लगता है कि आप एक अच्छे हीलर हो और आप उनको बहुत ही अच्छे से आ, उनको समझ सकते हो, उनको प्यार कर सकते हो, उनकी केयर कर सकते हो, उनके साथ रह सकते हो, उनको झेल सकते हो, ठीक है। ऐसा है यहाँ पर। और देख लेते हैं क्या होने वाला है। Okay, four of cups, queen of cups, moon, six of pentacles, ये आज सभी में आ रहा है card. Nine of cups, okay, यहाँ पर है eight of cups. All right, so I think काफ़ी सारे लोगों के लिए तो मुझे यहाँ पर मदर इश्यूज लग रहे हैं। हो सकता है इनकी जो माँ है वो ना मान रही हो इस शादी के लिए, बट फिर भी आप इनको प्यार करते रहे। आपने यही कहा कि नहीं, आप कहीं जाने वाले नहीं, आप इन्हीं का वेट करोगे। एंड uh, इन्होंने शुरुआत में आपको इग्नोर किया भी, बट अभी इनको लग रहा है कि नहीं हो पाएगा। <laughs> इनको लग रहा है कि ये गलत है। ये अपने माँ के डर में थे, वैसे माँ से डरते हैं, प्यार बहुत करते हैं और डरते भी हैं। सो, कहीं ना कहीं इनका फोकस उधर ही था, अपने फैमिली की तरफ, अपने फैमिली एंड करियर की तरफ। आप आप पर फोकस नहीं कर रहे थे। काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने छिपाई भी हैं आपसे, उसके बाद भी आप इनका वेट करते रहे। आपने सोचा कि कोई बात नहीं, जो भी है जैसा भी है मुझे यही चाहिए, और इसी आदत की वजह से आज ये आपके पास आना चाहते हैं।
एट ऑफ कप्स की एनर्जी है जो कि बताता है ये कार्ड कि उन लोगों को पीछे छोड़कर आएंगे जहां पर इनको खुशियां नहीं मिलती। I think इन्होंने बहुत सेक्रीफाइस किए हैं अपने लाइफ में, बट अब नहीं ये करना चाहते हैं। ठीक है, आज सारी ही रीडिंग्स जो हैं पॉजिटिव आई हैं, खुश हूँ मैं। अपनी विश, आप इनकी विश फुलफिलमेंट, फुलफिलमेंट हो बहुत पहले से, अभी से नहीं, जब से ये मिले हैं तब से। लेकिन शायद इन्होंने आपको इग्नोर किया, आपसे मूव ऑन हुए सिर्फ इसलिए क्योंकि और सभी के बारे में ये सोच रहे थे। मुझे ये भी लग रहा है कि भाई इनको बड़ी देश की चिंता है, हीलर हैं ये, और अपने काम की वजह से शायद ये आपसे ये भी कहते हो कि ये शादी वगैरह कुछ करना ही नहीं चाहते। और अगर आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख रहे हो तो शायद उनका बिहेवियर कुछ ऐसा रहता हो कि बहुत ज़्यादा वर्कोहॉलिक हो, काम में ही लगे रहते हो, तभी प्रॉब्लम्स आई हों आप दोनों के बीच में। सो, अभी तो मुझे ऐसा नहीं लग रहा, मुझे फील हो रहा है कि हाँ चेंजेस आए हैं। एंड लेट्स सी क्या आता है यहाँ पर। Caring connection, okay very nice. The temple path, man holding a heart, मुझे और कुछ कहने की ज़रूरत है। सो आई थिंक गाइस कुछ तो हुआ है, कुछ तो हुआ है। ये जो एट ऑफ कप्स है ये भी एक स्पिरिचुअल जर्नी की बात करता है और टेम्पल पाथ भी है यहाँ पर। तो फॉर श्योर कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से इनको इस कनेक्शन के बारे में कुछ समझ आया है। या तो एंजल्स ने इनको कुछ साइंस दिए हैं या फिर कोई बंदा इनको ऐसा मिला है जिसने इनको समझाया है कि भैया आप गलत कर रहे हैं और आपको क्या करना चाहिए जो आपके लिए सही है। तो Next 48 Hours में अगर मैं बताऊं कि क्या होने वाला है, सो एक ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है, बातचीत होगी, थोड़ी सी बहस हो सकती है, बट चीज़ें ये सही हो जाएंगी। मतलब ये होना ज़रूरी था, ऐसे कहूँगी। डरे नहीं, खुलकर बात करें, अपनी जो बात है वो रखें सामने। प्यार आपको बहुत करते हैं आपके पार्टनर, और एक नई जर्नी शुरू होगी, आप दोनों साथ में कुछ करोगे। हालांकि यहाँ पर लवर्स का कार्ड नहीं है, बट मुझे लग रहा है कि ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन है काफ़ी सारे लोगों के लिए। ठीक है, देख लेती हूँ मैं आपके लिए गाइडेंस क्या है। Wheel of fortune का कार्ड है यहाँ पर। एक कार्ड मुझे और चाहिए, बाकी के पाइल में तो मैंने नहीं देखा, लेकिन यहाँ मुझे लग रहा है मुझे ज़रूरत है, एक कार्ड चाहिए। Universe, death, transformation and death. तभी मुझे लगा ही था कि मुझे कार्ड एंड सी जजमेंट, ये रिकंसिलिएशन का टाइम है, यूनियन का टाइम है आपके लिए, ठीक है ना। एंड होगा एक साइकिल का जो बहुत लंबे समय से आप दोनों के बीच में चल रहा है। कंग्रेचुलेशंस गाइस, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन मैं हमेशा कहती हूँ तभी अच्छा होता है, अगर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है तो आप अटके रह जाते हैं, आपकी ज़िंदगी का कोई उद्देश्य नहीं रह जाता, बस वेट करते रहो किसी का। बट आपके लिए तो ट्रांसफॉर्मेशन काफ़ी अच्छा है। कुछ ऐसे भी होते हैं जो पेनफुल होते हैं। यहाँ पर है queen of pentacles, Nine of swords, two of swords. Yes, ये कंफ्यूजन में सब कुछ था लेकिन अब कुछ नहीं है। The chariot है यहाँ पर, आ, यहाँ पर बात होगी एंड विद इन 2 मंथ सब कुछ सेट हो जाएगा, ठीक है। अभी 48 आवर्स में तो बात होगी और जून या जुलाई तक कोई भी कितना भी बड़ा इशू अगर आप दोनों के बीच में चल रहा था, एंड हो जाएगा, नई शुरुआत हो जाएगी, ठीक है ना। बेफिक्र रहें, बिल्कुल चिंतित ना हो, सब कुछ बहुत अच्छा है। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस चैनल को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hello guys, तो अब मैं रीड करने वाली हूँ कार्ड्स उन लोगों के लिए जिनका है Earth sign, okay, Capricorn, Virgo, Taurus. तो देखते हैं कि आप और आपके पार्टनर के बीच में या जिनके भी बारे में आप सोच रहे हैं, आप और उनके बीच में क्या होने वाला है Next 48 Hours में। बारिश हो रही है गाइस बाहर, पता है आपको, और तूफान आ रहा है और यहाँ पर लाइट नहीं आ रही, पता नहीं कैसे ये वीडियो क्या दिखेगा, नो आइडिया। मैं तो बस बना रही हूँ ये सोचकर कि कुछ रोशनी तो है, आई थिंक आपको दिख जाएगा। वीडियो नहीं आता है तो ज़्यादा बुरा लगता है। वेट कर रहे होते हैं मेरे सारे फैमिली मेम्बर्स। <laughs> तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला कार्ड है थ्री ऑफ पेंटिकल्स, और साइन ही आ गया तो हो सकता है आपके पार्टनर भी Earth Sign हो। एंड देख लेते हैं यहाँ पर है five of swords, empress, okay, ace of swords. I need one more card, two of cups, ton ton. <laughs> Okay, तो three of pentacles, five of swords, the empress, ace of swords, two of cups. आपके पार्टनर बहुत जलते हैं आपसे, पहले तो मैं यही बता दूं, ओके। और जलते हैं क्योंकि आप इनको एक एम्प्रेस के जैसे लगते हो। आप जिस तरीके से ग्रो कर रहे हो ना, जिस तरीके से चमक रहे हो लाइक अ सन, तो वो चीज़ इनको जला रही है। इनको ये लगता है कि आपकी लाइफ में कई सारे लोग हैं, कई सारे ऐसे लोग हैं जो आपको पाना चाहते हैं, जो आपको देखते रहते हैं, जो आपके आगे पीछे घूमते रहते हैं और इनको जलन होती है ये सोच सोच कर, देख देख कर कि इनका क्या होगा। <laughs> ओके, अनकन्फेस्ड Love भी हो सकता है, मुझे लग रहा है यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों के लिए।
एंड uh, जिनका अनकन्फेस्ड Love है उनके लिए मैं कहूँगी कि अगर आप कोई बिजनेस करते हो, कोई जॉब करते हो, तो uh, जिस तरीके से आप ग्रो कर रहे हो वो चीज़ इनको थोड़ी सी तकलीफ़ दे रही है, क्योंकि इनको ये लग रहा है कि ये उस लेवल पर नहीं है जिस लेवल पर आप हो। ओके, हो सकता है आप खुद ही एक रीडर हो या फिर यूट्यूबर हो और वो चीज़ ये देखते हैं, आपके वीडियो देखते होंगे, कमेंट्स देखते होंगे, तो इनको बुरा लगता है। एंड uh, काफ़ी स्पाई करते हैं आपको, ये तो इसी से पता चल गया कि कमेंट देखते हैं और ये सब कुछ देखते हैं, आपके बारे में बातें भी करते रहते हैं लोगों से, बट इनडायरेक्टली जानने की कोशिश करते हैं आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, है क्या, ठीक है, ये रहता है इनके दिल और दिमाग में। अगर आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख रहे हैं तो उनका भी हाल यही है, मुझे नहीं लग रहा आप दोनों के बीच में ज़्यादा कोई बात होती है, बट ये देखते हैं यहाँ पर ईगो का प्रॉब्लम है, वैसे मैं बता दूँ। एंड अगर आप लोग, आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख रहे हैं तो मैं कहूँगी कि घर वालों के सामने ये आपका कुछ और ही, आपको लेकर कुछ और ही बात करते हैं। जैसे आप दोनों के बीच में बहस हो गया तो कुछ इस तरीके से आपकी बात करेंगे कि आपकी ही गलती नजर आएगी, इनकी नहीं, ठीक है ना, कुछ है यहाँ पर ऐसा। और अगर अनमैरिड हैं ये देख रहे हैं तो बात अलग है, औरों से बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि रातों रात में क्या हो गया, इतना ज़्यादा आप ग्रो कर गए। Ace of Cups, okay, the Chariot, okay, Eight of Pentacles, Nine of Swords and Two of Swords. So guys, next 48 hours में क्या होने वाला है, ये होने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इमोशनल एंड uh, ये आपसे मिलने आने वाले हैं, ठीक है। अगर ये अनकन्फेस्ड Love है तो मैं बता दूं कि कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होगा जिसकी वजह से uh, ये अपनी फीलिंग्स आपके सामने रख देंगे, ठीक है। तैयार हो जाओ इसके लिए। uh, ये आपको मिलने के लिए बोलेंगे या फिर बात करने के लिए बोलेंगे और uh, ये आपको प्रपोज कर सकते हैं। अगर प्रपोज नहीं करेंगे तो बात तो करेंगे ही करेंगे, क्योंकि मैंने कहा ना कि काफ़ी ज़्यादा ये जलते हैं। और यहाँ पर नाइन ऑफ सोर्ड्स है जो कि बताता है कि काफ़ी ज़्यादा ये परेशान हैं और सो भी नहीं पाते, सोचते रहते हैं, ठीक है, एंड कंफ्यूज हैं कि क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए। नेक्स्ट 48 आवर्स में भी कुछ ऐसा होने वाला है जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा परेशान होंगे। हो सकता है आप, आपने कोई पिक डाल दी हो सोशल मीडिया पर, या किसी ने इनको बोल दिया हो कि आपकी एंगेजमेंट होने वाली है या कुछ होने वाला है, आपका कोई बॉयफ्रेंड है या गर्लफ्रेंड है, कुछ भी है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा परेशान होने वाले हैं और इनको समझ नहीं आएगा कि ये क्या करें क्या नहीं, सही क्या है गलत क्या है। इस कनेक्शन पर काम करने का सोचेंगे। अगर कमिटेड हैं आप लोग और बातचीत नहीं हो रही है तो ये बात ज़रूर करेंगे। कुल मिलाकर अगर मैं कहूँ तो ये काम करना चाहेंगे इस कनेक्शन पर। अब पूरी मेहनत जितनी ये कर सकते हैं उतनी करेंगे। कम्युनिकेशन मुझे दिख रहा है तो वो होगा। आप चाहें बहुत लवी डवी बातें ना हो, लेकिन हाँ बात हो जाएगी, क्योंकि चैरियट का कार्ड है तो सीधी सी बात है, जो भी होगा बहुत ही जल्दी होगा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है आ, अभी जैसे ही आप वीडियो देखकर सोने के लिए जाओगे, हो सकता है उनका मैसेज आ जाए या कॉल आ जाए, ठीक है। यहाँ पर है सिक्स ऑफ सोर्ड्स जो कि बताता है कि इनको सुकून चाहिए, सुकून नहीं है। नाइन ऑफ सोर्ड्स, इनको सुकून चाहिए और ये आपको लेकर भाग जाना चाहते हैं कहीं। तो अगर आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए रीडिंग देख रहे हो, देख रहे हो तो मैं बता दूं कि ये आकर आपको ले जाने की बात करेंगे अगर सेपरेशन चल रहा है तो। और या फिर आपसे कहेंगे कि चलो फिर से डेट करते हैं हम एक दूसरे को, क्या सोचती हो, आती क्या नहीं, रहने दो। <laughs> ठीक है, किंग ऑफ वॉन्ड्स, तो डिसीजन लेंगे गाइस, ठीक है। हो सकता है आप और किसी और के बीच में ये जगल कर रहे हो, ऐसा भी हो सकता है, आ, क्योंकि यहाँ पर चैरियट है, यहाँ पर टू ऑफ सोर्ड्स है, यहाँ पर टू ऑफ कप्स है, तो हो सकता है ऐसा कुछ चल रहा हो। बट यूनिवर्स ने कुछ ऐसा किया है, हमारी मदर यूनिवर्स ने या uh, हमारे जो एंजल्स हैं जिनको जिनको आप प्रे करते हो, कोई गार्डियन एंजल को करता है, कोई आर्क एंजल को करता है, तो जिनको भी आप प्रे करते हो उन्होंने कुछ ऐसा किया है या करने वाले हैं जिसकी वजह से ये डिसीजन लेने पर मजबूर हो जाएंगे। सो, इनको एक्चुअली ये लगने वाला है कि आप निकल लिए, ये ऐसा। King of pentacles, king of wands से सीधा किंग ऑफ पेंटिकल्स बनने का सोचेंगे। जैसे कि मैंने कहा ही, प्रपोज कर सकते हैं, मैरिज प्रपोजल रख सकते हैं। किंग ऑफ पेंटिकल्स जो है वो यही एनर्जी दिखाता है, आ, ये हस्बैंड की एनर्जी है, तो यस अगर आप मेल हैं तो वाइफ की एनर्जी है। ओके, इस तरीके से ले लो। I feel कि अभी तक ये किंग ऑफ वॉन्ड्स की ही एनर्जी, किंग ऑफ वॉन्ड्स नहीं, ये किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में थे एंड now ये किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में है और सीधा किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में जाने वाले हैं। Congratulation. Okay, five of pentacles and यहाँ पर है थ्री ऑफ वॉन्ड्स। तो यस, um, इनको थोड़ा सा अकेलापन सा महसूस होने वाला है, थोड़ा आपके बारे में कुछ ज़्यादा ही बातें सोचने वाले हैं, आपको याद करने वाले हैं, पुराने दिन इनको याद आने वाले हैं और उसी की वजह से ये डिसीजन लेने का सोचेंगे। अगर आप दोनों के बीच में कोई थर्ड पार्टी रही है अभी तक, ओके, उनके लिए भी मैं बता दूं क्योंकि कुछ लोगों के लिए मुझे ये मैसेज मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर फाइव ऑफ पेंटिकल्स के साथ में थ्री ऑफ वॉन्ड्स है। सो, अगर कोई थर्ड पार्टी रही है तो ये मूव ऑन कर लेंगे, ठीक है ना, और ये आपके पास आ जाएंगे। एक कार्ड मैं और निकालना चाहूँगी, यस, नाइन ऑफ वॉन्ड्स। हम्म, हो सकता है कोई थर्ड पार्टी रही हो जिसकी वजह से अपने आ, मन की बात आपसे ना कहते हों, बट अब ये कहेंगे, परिस्थितियां कहलवाएंगी, असल में एंजल्स कहलवाएंगे। ये क्या कहेंगे, ये तो नहीं कहते। और देख लेते हैं भाई, लेट्स सी क्या आता है यहाँ पर। Door to personal healing and happiness, देख लो, इसे कहते हैं चालाकियाँ। <laughs> ओके, या तो ये आपने चालाकी करी है या फिर ये करने वाले हैं। पेशेंस। हम्म, सो ये थोड़ा वेट कर रहे हैं, इनकी अपनी एक प्लानिंग है और इसको ये पूरा करेंगे। पहले ये कनेक्शन को हील करना चाहते हैं, खुद को हील करना चाहते हैं और उसके बाद कुछ, अ, कहेंगे। अ, सीधी सी बात है, शादी के लिए ही बोलेंगे क्योंकि यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स आया है, वुमेन होल्डिंग अ हर्ट। तो आई थिंक कि अब जाकर इनको ऐसे लग रहा है कि आप इनको सच में कितना प्यार करते हो, ठीक है। वही मैंने कहा ना कि एंजल्स कुछ करेंगे, मुझे नहीं पता क्या करेंगे भाई, उनकी अपनी जुगाड़ है। <laughs> ओके, वो जुगाड़ लगाएंगे और काम आपका हो जाएगा। किंग ऑफ कप्स है यहाँ पर और ये क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी रखने वाला कार्ड है। तो, अ, सोलमेट्स हो सकते हैं आप लोग या ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, कोई तो कनेक्शन है ही, वरना आप ये रीडिंग क्यों देख रहे होते। सीधी सी बात है। देख लेते हैं कि इस दौरान आपको क्या करना है। इनका तो देख लिया भाई कि ये कुछ तैयारी वैयारी करके आने के चक्कर में है। अम, आपको क्या करना है एंजल्स की तरफ से हम पूछ लेते हैं। स्टार, ओके, तो स्टार का कार्ड बताता है कि कोई तो स्टार सीड है यहाँ पर, या तो आप या आपके पार्टनर। एंड, uh, Aquarius हो सकते हैं, uh, आपके ये जो पार्टनर है वो, एंड हीलर हो सकते हैं आप या फिर आपके पार्टनर। आपके लिए यही है कि आप प्रे करें और आपके लिए कोई अलग से एक्शन लेने के लिए नहीं कहा गया है। आपका जो सोल पर्पस है उसे फॉलो करें, ठीक है। बेहतर होगा लोगों को हील करें और लोगों को गाइड करें। अ, आप क्योंकि यहाँ पर स्टार का कार्ड आया है तो हो सकता है आपके मन में ये सवाल हो रहा हो कि, अ, क्या है हमारा सोल पर्पस, हमें नहीं पता। तो मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, अगर स्टार का कार्ड आया है इसका मतलब है कि आपको हीलिंग करनी है, ठीक है। जितने लोगों की हीलिंग कर सकते हो करो, उतनी हीलिंग आपकी होगी, आपके कनेक्शन की होगी और आपका जो फ्यूचर है वो आपको दिखेगा कि कितना ब्राइट है, ब्यूटीफुल है। तो बस यही करना है आपको। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। Next 48 Hours में आपको प्रपोजल मिल सकता है शादी तक का। सो एंड उसके बाद भी मैं कह दूं कि ये जनरल रीडिंग है, ठीक है। सो गाइज अगर पसंद आई है आपको ये रीडिंग तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस चैनल को शेयर करना ना भूलें। <laughs> ओके, uh, फिर से आऊँगी एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के लिए। Till then take care, bye bye. Hey guys, तो अब मैं रीड करने वाली हूँ कार्ड्स उन लोगों के लिए जो कि आते हैं Fire Sign में। सो, देखने वाली हूँ कि भाई आप और आपके पार्टनर के बीच में या जिनके भी बारे में आप सोच रहे हैं, आप और उनके बीच में क्या होने वाला है Next 48 Hours में। Let's see.
डेथ, एक साइकिल की ending, page of wands, three of pentacles, very nice, very nice, बहुत ही सुंदर कार्ड्स हैं। Six of pentacles, king of swords, very nice guys. तीन सालों का कनेक्शन है ये ज़्यादातर लोगों के लिए, मुझे यहाँ पर लग रहा है एटी परसेंट लोगों के लिए तीन सालों का कनेक्शन है। आपके हस्बैंड या वाइफ हो सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इनको मानते हो अपना हस्बैंड या वाइफ, ठीक है। इतना डीप कनेक्शन है, बहुत प्यार है आपको इनसे, और कहीं ना कहीं इनके सिर्फ एक मैसेज के लिए आप कुछ भी करने को तैयार हो <laughs> जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ। गाइज आप दोनों के बीच में काफ़ी सारे साइकिल्स चले हैं एंड ये साइकिल्स कभी फैमिली को लेकर, कभी किसी और इनके पार्टनर को लेकर, कभी इनके करियर को लेकर, कभी हेल्थ को लेकर, कभी कुछ ना कुछ कोई ना कोई इशू बनता ही रहा है। कभी कुंडली को लेकर हो सकता है ऐसा कोई प्रॉब्लम रहा हो। आ, जो भी है, यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि उसकी एंडिंग होकर एक न्यू बिगनिंग होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर डेथ का कार्ड सबसे पहले आया है और डेथ का कार्ड देखकर हो सकता है यहाँ पर काफ़ी सारे लोग डर गए हों कि डेथ का कार्ड है तो कुछ बुरा ही होगा। नहीं, ऐसा नहीं होता। डेथ का कार्ड, डेथ के कार्ड को कभी निगेटिव नहीं लेना चाहिए, क्योंकि डेथ का कार्ड बताता है कि जो चीज़ें अभी तक चल रही थी उनकी एंडिंग होगी और कुछ बेहतर होगा। आप देखेंगे डेथ के कार्ड में आपको सन दिखाई देगा, और मैं हमेशा क्या कहती हूँ आपको कि अगर सन आपके रीडिंग में आ जाए तो फिर आपको सारी ही चिंताएं छोड़ देनी चाहिए, बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है, आराम से वेट करो अच्छे दिनों का। यहाँ पर भी ये कार्ड वही बताता है, बट सन के कार्ड में क्या होता है कि न्यू बिगनिंग ही दिखाते हैं और यहाँ पर किसी चीज़ की एंडिंग भी दिखाते हैं। ओके, एंडिंग होने वाली है या हो रही है। ऑलराइट, ऐसा हो सकता है कि अभी रिसेंटली आप दोनों की बातचीत होनी बिल्कुल बंद हो गई हो और आपको ये लगा हो कि बस अब कुछ रहा नहीं हमारे बीच, लेकिन मुझे तो यहाँ पर नई शुरुआत दिखाई दे रही है। सो, यहाँ पर अगर कोई थर्ड पार्टी है तो उसको लेकर ये डिसीजन लेने वाले हैं आपके पार्टनर Next 48 Hours में। एंड uh, ये थोड़ा कुछ ज़्यादा ही लॉजिकल होने वाले हैं, प्रैक्टिकली थोड़ा सोचने वाले हैं। अभी तक मुझे ऐसे लगता है कि कुछ तो ऐसा था जिसकी वजह से किसी पर निर्भर थे, ठीक है, फाइनेंशियली कह सकते हैं। हो सकता है इनका जो काम था, इनका कोई बिजनेस था, तो उसको लेकर इनके साथ जो भी काम कर रहा होगा उसकी इनको सुननी पड़ती थी, ये सोच कर कि अगर मैं नहीं सुनूंगा या नहीं सुनूंगी तो काम पर असर पड़ेगा। या फिर अगर फैमिली की हम बात करें तो इनको लगता होगा कि फैमिली वाले मेरी नहीं सुनेंगे, अगर मैं इसकी तरफ जाता हूँ, इससे बात करता हूँ तो वो मुझे अपने अपने लाइफ से बिल्कुल बाहर कर देंगे, ठीक है। इनके घर वाले हो सकता है कहते हों कि भाई आपको बिल्कुल बाहर ही कर दिया जाएगा अगर आपको इसके साथ में शादी करनी है या कुछ भी।
तो हो सकता है उस वजह से इन्होंने एंडिंग कर दी हो। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि हो सकता है आपकी फैमिली की तरफ से कोई प्रॉब्लम हो और इस वजह से प्यार तो ये बंदा बहुत करता था, लेकिन फिर इसको लगा कि इस तरीके से लाइफ नहीं जी सक जी जा सकती और इसको एंड करना ही होगा, नई शुरुआत करनी होगी। तो कुछ ऐसी चीज़ें हुई हों आप दोनों के बीच में एंड uh, सोचा हो कि ख़त्म करते हैं, बट यहाँ पर फिर से एक नई शुरुआत होती हुई मुझे दिख रही है। नंबर थ्री एंड सिक्स आपके लिए सिग्निफिकेंट है और हो सकता है ट्रिपल थ्री या ट्रिपल सिक्स आपको दिखते हों तो मैं बता दूं कि काफ़ी बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन है। ये ट्रांसफॉर्मेशन होगा और आपके अच्छे के लिए होगा, ये भी मैं बता दूं। कम्युनिकेशन होगा आने वाले फोर्टी एट आवर्स तो ये है ही है, एंड इसके बाद अगर ये फोर्टी एट आवर्स में हो सकता है इनडायरेक्टली किसी से बात करें, ठीक है, और उसके बाद मई फिफ्टीन में ये डायरेक्टली आपसे बात करेंगे, ठीक है ना। ये मैंने अभी आपको बताया क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा है कि शायद ये बात करेंगे लेकिन या तो उतना खुलकर बात नहीं करेंगे या फिर किसी और के जरिए आपसे बात करने की कोशिश करेंगे, कुछ ऐसा होगा, लेकिन बात होगी। एस ऑफ सोर्ड्स है तो कम्युनिकेशन तो होना ही होना है, आ, कैसे भी करके हो, बट बिल्कुल खुलकर जो बात होती है, जैसे कि हम चाहते हैं कि बात हो, वो मई फिफ्टीन में याद रहे होगी। दी एम्प्रेस, अगर ये मैरिड थे तो शायद इनका डिवोर्स का केस वगैरह कुछ चल रहा होगा, क्योंकि यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स है और ये शायद आगे इसलिए नहीं बढ़ पा रहा था क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा रखी होगी जिनसे डिवोर्स हो रहा है उनसे, उन्होंने, ठीक है, तो इस वजह से ये अटका हुआ था, बट ये होने वाला है डिवोर्स, ये मैं आपको बता दूं। नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में आपको न्यूज़ मिल जाएगी, ठीक है, किसी की तरफ से मैसेज आपको मिलेगा। स्टार का कार्ड है, काफ़ी ज़्यादा प्रेयर्स आपने कर रखी हैं, मन्नतें मांगी होंगी आपने, दिख रहा है मुझे, बहुत मेहनत करी है आपने इस कनेक्शन पर, और एक तरीके से आपने इस कनेक्शन में आने के बाद में ये सीखा कि मैनिफेस्टेशन क्या है और सरेंडर क्या है। सबसे बड़ी चीज़ सरेंडर बोलते हैं हम, सरेंडर कर दो, लेकिन बड़ा मुश्किल हो जाता है सरेंडर करना, कि आंख बंद करके बिल्कुल सामने से दिख रहा है कि बंदा जा रहा है और फिर भी आपको विश्वास करना है कि नहीं ये हमारा ही है, हमारे पास आएगा, तो बड़ा मुश्किल है, लेकिन आपने कर दिखाया। सो आपको उसका फल ज़रूर मिलेगा, परेशान बिल्कुल ना हो। यस, नाइन ऑफ सोर्ड्स यहाँ है, थर्ड पार्टी दिख रही है मुझे।
seven of cups and यहाँ पर है सिक्स ऑफ सोर्ड्स। तो यस, डोंट वरी गाइस, जो भी था, जो ऐसे दिन थे ना जिन्होंने आपको तकलीफ दी, वो दिन बस जाने ही वाले हैं, थोड़ा टाइम और है। Next 48 Hours में अगर मैं बात करूं तो आपको न्यूज़ मिल जाएगी, ठीक है। चीज़ें लेकिन आगे चलने वाली हैं अगले सात से आठ दिनों तक, सॉरी सात से आठ महीनों तक, ठीक है। सात से आठ दिनों तक कुछ तो ऐसा होगा जिसको सुनने के बाद में आपको विश्वास नहीं होगा कि अरे ऐसे कैसे हो गया, मैं तो मैं तो नहीं सोच पा रही थी, ठीक है ना। बट ये सात से आठ महीने लगेंगे, सब कुछ सेटल हो जाएगा, ठीक है, ये मैं बता दूं। हम्म सो अभी अगर मैं कहूँ कि आपको Next 48 Hours में क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए, आपको कोई मैसेज मिलेगा। अब डायरेक्टली भी मिल सकता है, इनडायरेक्टली भी मिल सकता है, लेकिन जो भी होगा गुड न्यूज़ होगी, क्योंकि यहाँ पर ये जो कार्ड है आपका यही बताता है कि गुड न्यूज़ आपको मिल जाएगी। और सीधा स्टार के साथ में ही ये कार्ड आया है तो फिर चिंता करने की बात ही नहीं है, क्योंकि ये जो न्यूज़ आपको मिल रही है ये आप मैनिफेस्ट कर रहे थे। हो सकता है आप अपनी डायरी में भी लिख रहे हो कि आपको ऐसी न्यूज़ मिल गई है एंड आप बहुत खुश हैं और ये सब कुछ, तो वही होने वाला है। आपकी मैनिफेस्टेशन जो है ना वो रंग लाएगी। Queen of cups, five of swords, eight of pentacles, four of swords, ace of cups. प्यार ही प्यार, ढेर सारा प्यार है। एंड यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स है जो कि बताता है कि कहीं ना कहीं सब कुछ खत्म होने के बाद भी आपको लगा हो कि सब कुछ खत्म हो गया, आप कुछ बचा नहीं, उसके बाद भी आप इनको अनकंडीशनली Love करते रहे, खुद को Love करते रहे। सेल्फ Love क्या है वो आपने सीखा। कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जी में आप रहे, उसके बाद भी आपने इस कनेक्शन पर काम किया एंड काफ़ी सारी डिफ़िकल्टीज आई हैं, लोगों ने, लोग बहुत जले हैं, लोगों ने अलग करने का काम आपको किया, आपके पार्टनर के साथ में सब कुछ हुआ, लेकिन फिर भी आप मेहनत करते रहे और अब जाकर आपको उसका फल मिल रहा है। फोर ऑफ सोर्ड्स है जिसका मतलब है कि सरेंडर आपने किया है और आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया है कि सरेंडर का मतलब क्या है। सो कंग्रेचुलेशंस गाइज, यहाँ पर है नाइट ऑफ वॉन्ड्स जो कि बताता है फिर से न्यूज़ के ही बारे में कि न्यूज़ मिलने वाली है, पॉजिटिव न्यूज़ आपको मिलेगी, डोंट वरी, क्योंकि यहाँ पर कोई भी ऐसा कार्ड नहीं आया है जिसके लिए मैं कहूँ कि परेशान होने की ज़रूरत है। द वर्ल्ड का कार्ड बताता है जर्नी को। सो एक नया सफ़र शुरू होने वाला है आप और आपके पार्टनर के बीच में, आप दोनों का एक साथ शुरू होने वाला है ये सफ़र। एक साइकिल एंड होगा, ठीक है, और नया साइकिल आप दोनों का शुरू होगा। ट्रैवल कर सकते हैं आप दोनों मिलकर। सो इन एंड यांग तो हो सकता है आप दोनों का ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो एंड सोलमेट भी हो सकता है, इनडिसीजन की एनर्जी है यहाँ पर। सो, जैसे कि मैंने कहा कि कॉल या मैसेज आ सकता है, बट कम से कम सात से आठ महीने लगेंगे पूरी तरीके से सब कुछ सेट होने में, ठीक है। तब तक ये कोशिश करेंगे किसी भी तरीके से आपके साथ रहने की, ये कनेक्शन एंड नहीं करना चाहते। अब आपको क्या करना चाहिए ये मैं देख लेती हूँ।
कि आपके लिए क्या गाइडेंस है। Wheel of fortune, सब कुछ वैसा ही होने वाला है जैसा कि हुआ करता था, जैसा आप चाहते थे। खुशियाँ आने वाली हैं, भाग्य आपकी तरफ। भाई ये जो पहिया है वो मुड़ रहा है, बिल्कुल टेंशन मत लो। यहाँ पर है जस्टिस का कार्ड, आपको कमिटमेंट मिलेगा। अगर आप अपने ही हस्बैंड या वाइफ के लिए रीडिंग देख रहे थे तो भाई आपका रिकंसिलिएशन होगा, जस्टिस आपको मिलेगा, दैट्स इट, ठीक है, ये कहूँगी। सो, बिल्कुल भी परेशान ना हो और आराम से जाओ और बढ़िया सा आ, कोई चैंटिंग सुनो ओम मंत्र की या फिर ओम मणि पद्मे हम, और बढ़िया सी नींद लो, ठीक है, कोई टेंशन की बात नहीं है, पॉजिटिव रहो, सब अच्छा होगा। सो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें इस चैनल को, शेयर करना ना भूलें इस चैनल को। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.